A very good morning to all. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे conference, symposium, seminar and workshop की कि conference, symposium, seminar, workshop में क्या-क्या डिफरेंसेस होते हैं और कौन से बिहाफ पर हम इनको एक दूसरे से अलग करते हैं। तो इस वीडियो में हम इनके मीनिंग्स को जानेंगे, सम्मेलन क्या होता है, संगोष्ठी किसे कहते हैं, विचार गोष्ठी क्या होती है और कार्यशाला, इन चारों में कौन-कौन से बेसिक डिफरेंसेस होते हैं या कौन-कौन से मुख्य अंतर होते हैं जिनके आधार पर इन चारों को हम अलग-अलग एक्सप्लेन करते हैं। चलिए हम बात कर लेते हैं Conference की, Symposium की, Seminar की और Workshop की। अब हम यहाँ बात करते हैं Seminar, Conference, Symposium, Workshop. इनकी बात करने से पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं मीटिंग्स की। मीटिंग क्या होती है? जब कोई ग्रुप में अपने थॉट्स को, अपने विचारों को, ठीक है, अपने आइडियाज़ को एक्सचेंज करता है तो उसको हम मीटिंग कहते हैं, ठीक है, अपने विचारों का आदान प्रदान। मीटिंग आपकी दो प्रकार की होती है, पहली फॉर्मल, दूसरी इनफॉर्मल। फॉर्मल मीटिंग कौन सी होती है? Seminar, conference, Symposium, Workshop, जिसके ऑब्जेक्टिव प्रीडिफाइन होते हैं, जिसके कुछ ऑब्जेक्टिव होते हैं, जिसका प्रॉपर अरेंजमेंट होता है, किस तरह से आप मीटिंग को ऑर्गेनाइज करेंगे। इनफॉर्मल मीटिंग में क्या होता है, आपका फ्रेंड सर्कल हो सकता है, आपका क्लासरूम की एक्टिविटीज़ हो सकती हैं, आपका पीयर हो सकता है। तो जो इनफॉर्मल मीटिंग्स होती हैं वो आपकी ऑब्जेक्टिव लेस होती हैं। जो फॉर्मल मीटिंग होती है, कोई स्पेसिफिक टॉपिक होता है, कोई स्पेसिफिक थीम होती है जिसके ऊपर आपको मीटिंग करनी होती है, तो उसको हम बोलते हैं क्या, फॉर्मल मीटिंग। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात करते हैं Conference की, सम्मेलन की। जो चारों आपको टर्म बताए गए हैं यहाँ पर, Seminar, Conference, Symposium, Workshop. सबसे ज़्यादा जो आपका बड़ा है, लार्ज एरिया है, वो किसका, Conference सबसे बड़ा होता है, जहाँ पर नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट 50 से लेकर 1000 तक होते हैं, 50 टू 1000, ठीक है। एक conference refers to a formal meeting. जो Conference अब होता है, आपका सम्मेलन होता है, वो एक प्रकार से फॉर्मल मीटिंग होती है जहाँ पर पार्टिसिपेंट अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं, ठीक है। जो एक टॉपिक दिया जाता है आपको, एक आपकी थीम होती है वहाँ पर, ठीक है, उनके ऊपर आप अपने फैक्ट्स रखते हैं, अपने डेटा रखते हैं और पार्टिसिपेंट के साथ में क्या करते हैं, अपने जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको ट्रांसमिट करते हैं, इंटरेक्ट होते हैं। Conference can take place in different fields. जो सम्मेलन होते हैं, आपके Conference होते हैं, उनको हम वेरियस फील्ड में अप्लाई कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि Conference आपका एकेडमिक ही होगा, स्कूल, यूनिवर्सिटी, कॉलेज में अप्लाई होगा। Conference किसी भी एरिया में हो सकता है। फॉर एग्जांपल, आपने देखा होगा क्लाइमेट चेंज के ऊपर पूरे वर्ल्ड का Conference हुआ था, जहाँ पर पूरे वर्ल्ड की कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेशन किया था, अपने अपने विचार रखे थे। तो क्या होता है, इसका नेचर क्या होता है, जो आपका Conference होता है इंटरनेशनल, नेशनल दोनों लेवल पर होता है।
ठीक है, तो ये ज़रूरी नहीं कि आपका एकेडमिक ही होगा, यहाँ पर आपका डॉक्टर्स का conference हो सकता है, आपका पेरेंट टीचर conference हो सकता है, स्पोर्ट conference हो सकता है, व्यापार या ट्रेड conference हो सकता है। ठीक है, किसी भी प्रकार का conference हो सकता है, आपका रिसर्च स्कॉलर्स का हो सकता है या कोई स्पेशल कैटेगरी हो सकती है। एक conference is a meeting, conference आपकी एक प्रकार की मीटिंग है that has been pre arrange, जो प्री अरेंज रहती है, पहले से हम प्री प्लान कर लेते हैं, ब्लूप्रिंट बना लेते हैं, कब कौन से स्टेप पर किसको अपने थॉट प्रेजेंट करने हैं, कब कौन सा एक्सपर्ट वहाँ पर अपनी राय रखेगा, कब आपका नंबर आएगा। तो यहाँ पर जितने भी डेलीगेट्स होते हैं, जिन जिनको अपनी बातों को रखना है, अपने पेपर प्रेजेंट करने हैं, अपने थॉट शेयर करने हैं, तो एक सिस्टमेटिक वे में प्रॉपरली अरेंज रहते हैं। ठीक है, प्री अरेंज्ड पूर्व व्यवस्थित रहता है। Involves consultation and discussion on a number of topics. आप जो टॉपिक्स लेके आए होते हैं, आपके जो थीम्स होती है उसके ऊपर आपको बोलना होता है। Conference एंड Symposium, यहाँ पर Symposium की बात आ गई है। ठीक है, तो conference में आपका क्या होता है, जो conference आपका होता है, यहाँ पर जो पार्टिसिपेंट होते हैं वो यहाँ पर anyone who has some knowledge, scholar, expert. Conference में कोई भी इंक्लूड हो सकता है उस एरिया से जिसको उसकी नॉलेज होती है, वो रिसर्च स्कॉलर भी हो सकता है, वो आपके एक्सपर्ट भी हो सकते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं Symposium की, तो Symposium में केवल एक्सपर्ट लोग, जो फील्ड होती है, जिस जो उसका टॉपिक है, वो लोग ही यहाँ पर पार्टिसिपेशन करते हैं। यहाँ पर जो नेचर होता है, यहाँ पर प्रत्येक व्यक्ति पार्टिसिपेशन नहीं करता है Symposium में। Symposium में वो व्यक्ति पार्टिसिपेशन करते हैं जो एक्सपर्ट होते हैं उस एरिया में, उस टॉपिक में जिसके ऊपर Symposium ऑर्गेनाइज कराया जा रहा है। ठीक है, अगले हम बात करते हैं यहाँ पर Seminar की। अब हमने conference को समझ लिया, सबसे बड़ा आपका जो लार्ज ग्रुप होता है, नंबर ऑफ स्टूडेंट आपके फिफ्टी टू वन थाउजेंड तक हो सकते हैं। ठीक है, और ये आपका नेशनल लेवल का, इंटरनेशनल लेवल का भी हो सकता है। और यहाँ पर क्या होता है, जो इसका ड्यूरेशन होता है एक दिन का भी हो सकता है, दो दिन का भी हो सकता है, सेवन डेज़ का, या जैसा आपका टॉपिक है, जैसा आपका एरिया, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी होती है, टाइम की कोई बाउंडेशन नहीं होती है किसमें, conference में। और क्या होता है, पार्टिसिपेंट जो होते हैं वो अपने विचारों को एक्सचेंज करते हैं, प्रेजेंट their works, जो अपनी स्लाइड, जो पोस्टर, जो थॉट लेके आते हैं उनको क्या करते हैं, प्रेजेंट यहाँ पर वो लोग करते हैं। ठीक है, और क्या होता है conference में, Conference में आपके कोई भी किसी भी प्रकार की बाउंडेशन नहीं होती है जो कि Symposium में आपकी होती है। क्यों? क्योंकि Symposium आपको वन डे का होता है, सिंगल डे का होता है। अब हम यहाँ बात कर लेते हैं विचार गोष्ठी या से, या Seminar की। हमने ऊपर बात की थी conference की, तो conference आपका सबसे ज़्यादा बड़ा होता है, ब्रॉड वे में होता है, लार्ज होता है, नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट वहाँ पर फिफ्टी टू वन थाउजेंड के समथिंग होते हैं, ठीक है। और नेशनल और इंटरनेशनल लेवल का हो सकता है, जनरल थीम उसमें रहती है। जो हमारा Seminar होता है फुली आपका एकेडमिक होता है। यहाँ पर शैक्षिक जो माहौल होता है, जो शिक्षा की जो एक्टिविटीज़ होती हैं आपकी, जो एजुकेशनल एक्टिविटीज़ हैं आपकी, जो बाउंड्रीज हैं वो लिमिटेड हैं। कहाँ? यूनिवर्सिटी, कॉलेज या कोई कॉमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन या कोई प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन। तो इसका जो नेचर है, नेचर क्या है? इसका नेचर है आपका, इस Seminar is a form of academic instruction either at university और ऑफर्ड बाय कॉमर्शियल और प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन। जो विचार गोष्ठी है आपका, ठीक है, Seminar है आपका, तो यहाँ पर क्या है, ये आपका से जो conference होता है उससे काफ़ी छोटा होता है और यहाँ पर नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट आपके स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल होता है आपका, मैक्सिमम लिमिट यहाँ पर आपकी फिफ्टी होती है। और क्या होता है, यूनिवर्सिटी, कॉलेज, ठीक है, विद्यालय, विश्वविद्यालय, महाविद्यालय में इसको आयोजित किया जाता है। ये नेशनल लेवल का नहीं होता बल्कि रीजनल लेवल का ही होता है। रीजनल लेवल का मतलब क्या होता है, एक यूनिवर्सिटी में होता है या आपका कॉलेज में होगा, लेकिन जो एक्सपर्ट हैं आपके, वो एक्सपर्ट आपके किसी भी एरिया के हो सकते हैं, वो आपके इंटरनेशनल भी हो सकते हैं, आपके, आपके नेशनल भी हो सकते हैं, आपके लोकल भी हो सकते हैं, आपके रीजनल भी हो सकते हैं। तो Seminar आपका क्या है, स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल, जहाँ मैक्सिमम आपके फिफ्टी रहेंगे और जो आपके मेंबर ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, ठीक है, जो आपके स्टूडेंट होते हैं, वो क्या होते हैं, एक स्पेशल टॉपिक होता है, ठीक है, एक पार्टिकुलर सब्जेक्ट होता है आपका, कोई जनरल थीम नहीं होती है जैसे कि conference में आपकी होती है। यहाँ पर एक आपका स्पेशल टॉपिक होगा, पार्टिकुलर फील्ड होगी जिसके ऊपर आपको Seminar ऑर्गेनाइज कराना है। It has function of bringing together small group. एक प्रकार की मीटिंग है जहाँ पर छोटे से स्मॉल ग्रुप को क्या कराया जाता है, ऑर्गेनाइज कराया जाता है एक मीटिंग के लिए, focusing each time on some particular subject, किसी स्पेशल या किसी विशेष टॉपिक के ऊपर, in which everyone present is requested to actively participate. ठीक है, Conference में क्या था, conference में आपने क्या हुआ, पार्टिसिपेशन कर लिया, वहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आप पेपर प्रेजेंट करेंगे या आपके थॉट वहाँ पर शेयर होंगे या आप वहाँ पर प्रेजेंट देंगे। लेकिन अब जब हम बात करते हैं Seminar की, Seminar आपका स्मॉल ग्रुप होता है। यहाँ बाकायदा पूरे जो बच्चे होते हैं आपके, बहुत स्मॉल ग्रुप होता है। प्रत्येक बच्चे को, प्रत्येक स्टूडेंट को यहाँ पर क्या किया जाता है, फोर्स किया जाता है वो प्रेजेंटेशन के थ्रू जो स्पेशल टॉपिक है अपना प्रेजेंटेशन दे और इफ़ेक्टिव प्रेजेंटेशन देने के लिए उसको यहाँ पर क्या किया जाता है, मोटिवेट किया जाता है और एक्टिवली पार्टिसिपेट करे वो यहाँ पर जिस टॉपिक के ऊपर हो रहा है उस टॉपिक को स्लाइड के थ्रू, प्रेजेंटेशन के थ्रू वो दे। Conference में ऐसा नहीं होता है, Conference में इतना ज़्यादा टाइम तो होता है आपके पास, लेकिन नंबर ऑफ कैंडिडेट बहुत होते हैं वहाँ पर, तो वहाँ पर इतना वो नहीं होता है जितना स्किल डेवलपमेंट की बात Seminar में होती है, क्योंकि एक सिंगल टॉपिक पे के ऊपर होता है और Conference आपका जनरल थीम के ऊपर होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, एक पार्टिकुलर सब्जेक्ट के ऊपर जो आपके पार्टिसिपेंट होते हैं उनको एक्टिवली क्या होता है, प्रेजेंटेशन करने के लिए फोकस किया जाता है, उनको मोटिवेट किया जाता है। The instructor has prepared the concept and techniques they will present. तो जो यहाँ पर जो आपके इंस्ट्रक्टर होते हैं, आपके अनुदेशक होते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, प्रिपेयर करते हैं अपने टॉपिक को, ठीक है, कौन से टेक्नोलॉजी के थ्रू वो आपके सामने प्रेजेंट करेंगे। Discuss through a combination of visual material, वो आपके ऑडियो विजुअल मटेरियल के थ्रू कर सकते हैं, पोस्टर्स के थ्रू कर सकते हैं, स्लाइड के थ्रू कर सकते हैं, पीपीटी प्रेजेंटेशन के थ्रू कर सकते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन दिखा सकते हैं। तो यहाँ पर आप बहुत ज़्यादा ब्रॉड वे में अपनी स्किल को इन्हांस करते हुए फुली ओपन होकर बच्चों के सामने जो आपके डेलीगेट हैं, जो आपके पार्टिसिपेंट हैं, उनके सामने आपको प्रेजेंटेशन देना होता है। It include some take home material for the participant that relate to the lecture. यहाँ पर आप अपने यहाँ से कोई अपने होम से, ठीक है, अपने घर से, अपने स्कूल से कोई स्पेशल टॉपिक के ऊपर जिसके ऊपर आपका Seminar हो रहा है, कुछ मटेरियल आप तैयार करके ला सकते हैं, उस मटेरियल को आप Seminar में प्रेजेंट कर सकते हैं। ये full laboratory phase is not requirement. जो आपका Seminar है यहाँ पर आपके यहाँ पर लैब के वर्क्स नहीं होते हैं, यहाँ पर फुली प्रेजेंटेशन के ऊपर फोकस किया जाता है। वो प्रेजेंटेशन आपका ऑडियो विजुअल हो सकता है, यहाँ पर टीचिंग एड्स का यूज़ कर सकते हैं आप। किस प्रकार से अपने जो आपके विचार हैं, आपके थॉट हैं, उनको आप एक इफेक्टिव वे में प्रेजेंट करते हैं। तो Seminar क्या है, number of small group peoples, ठीक है, मैक्सिमम 15। पार्टिसिपेंट कौन होंगे आपके, मेंबर ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। जिस टॉपिक के ऊपर आपका Seminar हो रहा है उस टॉपिक से रिलेटेड होंगे। यहाँ पर एरिया क्या होता है आपका, विद इन यूनिवर्सिटी और कॉलेज। एक कॉलेज यूनिवर्सिटी का होता है, focus on a particular topic, आपका स्पेशल टॉपिक के ऊपर यहाँ पर एम्फेसिस किया जाता है। टाइम ड्यूरेशन क्या होती है, टाइम ड्यूरेशन आपका वन हॉर से लेकर एक घंटे से लेकर पाँच घंटे मैक्सिमम होती है। वर्क टाइप क्या होता है आपका? प्रेजेंटेशन एंड डिस्कशन। यहाँ पर प्रेजेंटेशन और डिस्कशन की बात की जाती है। क्लियर। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर Symposium की या संगोष्ठी की। ठीक है, संगोष्ठी क्या होती है आपकी? जो इस Symposium है जो formal gathering in a academic setting, जो आपका Symposium है ये भी आपकी विद्यालय महाविद्यालय स्तर पर आयोजित की जाती है। ठीक है, यहाँ पर जो डेलीगेट्स होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा कम होते हैं। ठीक है, conference की अपेक्षा कम होते हैं, लेकिन Seminar की तुलना में ज़्यादा होते हैं यहाँ पर। ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जनरल लोग नहीं होते हैं। यहाँ पर जो लोग Symposium में होते हैं वो उस एरिया के, उस टॉपिक के, उस थीम के एक्सपर्ट होते हैं जिस फील्ड के ऊपर Symposium हो रहा होता है। ये आपका नेशनल और इंटरनेशनल दोनों लेवल का होता है Symposium. ठीक है, फोकस किसके ऊपर करते हैं? फोकस करते हैं, इनका भी एक स्पेशल टॉपिक रहता है, सिंगल सब्जेक्ट रहता है जिसके ऊपर इनको आगे बात करनी होती है। टाइम ड्यूरेशन इनका सिंगल डे का होता है आपका, conference आपका एक दिन, दो दिन, पाँच दिन, सात दिन, Seminar भी आपका पाँच छः घंटे का होता है। वर्क टाइप का आपका क्या होता है यहाँ पर? यहाँ पर few number of expert will come together. यहाँ पर जो एक्सपर्ट होते हैं आपके, जो डिफरेंट टाइप्स के या कई अलग अन्य जगह के होते हैं, कोई आपके हिमाचल का है, कोई यूपी का है, कोई पंजाब का है, और आपका कोई इंटरनेशनल लेवल का भी हो सकता है। तो यहाँ पर क्या होता है, डिस्कशन होता है, प्रेजेंटेशन के ऊपर फोकस किया जाता है, लेक्चर्स भी होते हैं। क्लियर। तो यहाँ आपका Seminar से बहुत ज़्यादा आपका अपर लेवल का है, लेकिन conference से थोड़ा बिलो है। तो यहाँ पे हम देखते हैं इस Symposium is a formal gathering. Symposium आपकी फॉर्मल गैदरिंग है इन एकेडमिक सेटिंग, जो कि आपका स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में अप्लाई की जाती है। Where participants are expert in their field. यहाँ पर जो पार्टिसिपेंट होते हैं, जो डेलीगेट्स होते हैं आपके, वो एक्सपर्ट होते हैं जिस फील्ड के ऊपर आपका सिम-, जो Symposium है, जो संगोष्ठी आयोजित की गई है। ठीक है, these expert present और डिलीवर their opinion. जो एक्सपर्ट होते हैं अपने विचारों को, ठीक है, अपनी ओपिनियन को यहाँ पर प्रेजेंट करते हैं, उन जो उनके व्यू पॉइंट होते हैं उ-, उस स्पेशल टॉपिक के ऊपर। It would be correct to be label a symposium as a small scale conference. जो Symposium है आपका वो स्मॉल लेवल का या स्मॉल स्केल का एक conference है। As the number of delegate is smaller. यहाँ पर जो डेलीगेट्स हैं आपके, जो पार्टिसिपेंट है वो स्मॉल ग्रुप में हैं, उनके नंबर्स को यहाँ पर क्या है, थोड़ा कम होते हैं, किससे, conference से और Seminar से ज़्यादा होते हैं। There are usual discussion on chosen topic after expert presented their speech. यहाँ पर जो एक्सपर्ट होते हैं वो उस टॉपिक के ऊपर अपने व्यूज़ रखते हैं, अपने जो उन्होंने रिसर्च की होती हैं, जो उन्होंने डेटा लिया होता है, जो उनके इन्फॉर्मेशन होता है, उसको शेयर करते हैं। The chief characteristic of symposium, symposium की मुख्य व्यवस्था क्या है, एक सिंगल टॉपिक को कवर करते हैं, ठीक है, सिंगल सब्जेक्ट को कवर करते हैं। All the lectures given by expert, यहाँ पर जो लेक्चर्स होते हैं वो केवल एक्सपर्ट के द्वारा ही दिए जाते हैं। यहाँ प्रत्येक व्यक्ति क्या करता है, अपने लेक्चर नहीं देता है। यहाँ पर जो उस फील्ड के एक्सपर्ट होते हैं उनको ही क्या होता है, लेक्चर देने की अथॉरिटी होती है। वही अपने विचारों को रखेंगे, वो प्रेजेंटेशन के थ्रू भी हो सकता है। और आपका क्या है, ये आपका नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर होता है, टॉपिक आपका सिंगल रहता है। क्लियर। अगला लास्ट है आपका Workshop की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं, ठीक है। Workshop आपका एक मैकेनिकल टर्म है, इंजीनियरिंग के थ्रू इसको लिया गया है। Workshop में यहाँ पर क्या होता है, हैंड्स ऑन एक्टिविटी के ऊपर बात की जाती है। Workshop जब किया जाता है आपका तो नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट यहाँ पर भी आपके होते हैं, ठीक है, conference से कम होते हैं और टॉपिक के अकॉर्डिंग, ठीक है, यहाँ पर आपके नंबर ऑफ पार्टिसिपेंट होते हैं। सौ भी हो सकते हैं आपके, दो सौ भी हो सकते हैं। एक लिमिट होती है कितने व्यक्ति एक साथ में उस वर्क को कर पाएँगे। तो यहाँ पर दो सौ व्यक्ति तक आप लोग अरेंज कर सकते हैं। दो सौ जो पीपल होंगे आपके तो अच्छे से आपका Workshop हो जाएगा। यहाँ पर कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है, कोई भी स्पेशल वो नहीं होती कि आप को उस एरिया में आप एक्सपर्ट हो, लोकल लेवल पर आपका होता है, स्पेसिफिक टॉपिक यहाँ पर भी होता है, ठीक है, एक टॉपिक रहता है जिसके ऊपर आपका Workshop आपका हो रहा होता है। वन डे का भी होता है, टू डे का भी होता है और सेवन डे का भी आपका Workshop होता है। यहाँ पर फोकस किसके ऊपर किया जाता है, हैंड्स ऑन प्रैक्टिस और लेबोरेटरी वर्क। यहाँ पर प्रैक्टिस कराई जाती है जो स्पेशल टॉपिक आपका होता है। यहाँ पर क्या होता है, जो पार्टिसिपेंट होते हैं वो नई स्किल्स को सीखते हैं, कुछ नई चीज़ों से फैमिलियर होते हैं वहाँ पर, और कुछ नया करने के उनके अंदर जील होता है या उत्साह होता है। ये Workshop include all element of seminar. Workshop में Seminar के प्रत्येक तत्व समाहित रहते हैं, but the largest portion being emphasised on, यहाँ पर जो लार्ज पोर्शन होता है किसके ऊपर एम्फेसिस करता है, हैंड ऑन एक प्रैक्टिस, ठीक है, कार्य करने के ऊपर यहाँ पर वर्क बल दिया जाता है, फोकस किया जाता है। The lab work is design to reinforce, जो लैब वर्क अगर आपका होता है Workshop में तो वो रीइंफोर्स करता है, इम्प्रिंट करता है forward and immediate functioning dimension to the participants eyes and hands. यहाँ पर जो स्पेशल एरिया होता है वो कोई भी एरिया हो सकता है। फॉर एग्जांपल आपका एक Workshop होना है किसके ऊपर, टूल कंस्ट्रक्शन, तो बाकायदा वहाँ पर आपको टास्क दिया जाएगा, सिस्टमेटिक वे में आपको पहले बताया जाएगा, थ्योरेटिकल क्लासेस होंगी, थ्योरेटिकल क्लासेस होंगी, आपको उसका बैकग्राउंड बताया जाएगा, पूरा सीक्वेंस बताया जाएगा और लास्ट में आपको वर्क वहाँ पर दिया जाता है, आपको करके दिखाना होता है क्या आपने वहाँ पर सीखा है। तो Workshop में हम उसकी बात यहाँ पर करते हैं। यहाँ पर जो करते हैं उसको लेक्चर के थ्रू हम समझते हैं, डेमोन्स्ट्रेशन भी दिखाया जाता है और आपको करके दिखाना होता है वहाँ पर। क्लियर? तो यहाँ पर हमने बात की है किसकी, हमने बात की है यहाँ पर Seminar की, conference की, Symposium की, Workshop की। तो एक बार हम फिर से देखेंगे, जो Seminar आपका होता है नंबर ऑफ पीपल आपके 50 मैक्सिमम रहते हैं यहाँ पर, conference में फिफ्टी टू वन थाउजेंड रहते हैं, Symposium में आपके Seminar से ज़्यादा रहते हैं, conference से कम रहते हैं, और जो Workshop होता है यहाँ पर भी आपके 200 तक के रहते हैं। नंबर ऑफ जो आपका Seminar है वहाँ पर जो आपके स्कूल यूनिवर्सिटी के, ठीक है, जो टॉपिक होता है उसके अकॉर्डिंग लोग यहाँ पर क्या करते हैं, डेलीगेट या पार्टिसिपेशन करते हैं। यहाँ पर conference में आपके कोई जनरल भी कर सकते हैं, रिसर्च स्कॉलर भी कर सकते हैं, या कोई भी लोग यहाँ पर कर सकते हैं। Symposium में केवल एक्सपर्ट रहते हैं, Workshop में जो कोई चाहता है हैंड्स ऑन एक्टिविटी में इन्हेंसमेंट के लिए वो यहाँ पर आ सकता है। Seminar आपका यूनिवर्सिटी और कॉलेज लेवल पर होता है, conference आपका नेशनल इंटरनेशनल होता है, Symposium भी आपका नेशनल इंटरनेशनल होता है, Workshop आपका लोकल होता है। Seminar में तो पार्टिकुलर टॉपिक होता है, conference जनरल थीम होती है, Symposium आपका स्पेसिफिक टॉपिक होता है, Workshop भी स्पेसिफिक टॉपिक होता है। तो हमने यहाँ पर जाना Workshop को, conference को, Seminar को और Symposium को। कोई कन्फ्यूज़न हो, कोई सजेशन हो, कोई इम्प्रूवमेंट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.